इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Desowen Lotion एक सामयिक स्टेरॉइड है जिसका उपयोग सूजन और खुजली वाली त्वचा की स्थिति के इलाज के लिए किया जाता है। यह सूजन पैदा करने वाले पदार्थों की रिहाई को रोककर प्रभावित क्षेत्र में सूजन, लालिमा और खुजली से राहत प्रदान करता है। Desowen Lotion केवल बाहरी उपयोग के लिए है और इसे आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दवा की एक पतली परत लगाने से पहले आपको प्रभावित क्षेत्र को सामान्य रूप से धोना और सुखाना चाहिए। अपनी आंख, नाक या मुंह के किसी भी संपर्क से बचें। आकस्मिक संपर्क के मामले में इसे खूब पानी से धो लें। जब तक डॉक्टर द्वारा निर्देशित न किया जाए, उपचारित क्षेत्र को एयरटाइट ड्रेसिंग जैसे कि पट्टियों से ढकने से बचें। दवा का उपयोग करने से जलन, जलन, लालिमा और आवेदन की जगह पर सूजन और दाने हो सकते हैं। ये अस्थायी होते हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाते हैं। हालांकि अगर वे बने रहते हैं या खराब हो जाते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। गर्भवती महिलाओं के लिए दवा की सिफारिश नहीं की जाती है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।